भवानी नाट्यशाला कहाँ स्थापित की गई है? देखिए इस भवानी नाट्य से, भवानी नाट्यशाला, भवानी नाट्यशाला जिसकी स्थापना 1921 के अंदर कहाँ की गई है? झालावाड़। इसे एक क्वेश्चन बड़ा यूनिक सा निकलता है, कौन सा? कि इस भवानी नाट्यशाला में अंतिम नाटक कौन सा किया गया था? अंतिम नाटक कब और कौन सा, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा अंतिम नाटक 1950 में किया गया था और वो है देश की आवाज, देश की आवाज, याद रखिएगा। Option number C is correct answer. हाँ चलिए लीजिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, जयपुर में राम प्रकाश थिएटर की स्थापना किस महाराजा के काल में हुई थी? देखिएगा जयपुर में शासक जिनका नाम है सवाई राम सिंह सेकंड, याद रखिएगा इनके समय एक तो आपके याद रखिएगा मदरसा ए हुनरी की स्थापना की गई। मदरसा ए हुनरी यानी कि कला को विकसित करने के लिए, कला को बढ़ावा देने के लिए, मतलब ये भी एक यूनिक सा क्वेश्चन होता है, याद रखिएगा। अब वर्तमान के अंदर तो इसका नाम हो गया है Rajasthan school of arts and craft. वर्तमान में इसका नाम क्या है? Rajasthan school arts and craft, याद रखिएगा वर्तमान में इसका नाम तो ये होता है, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, ठीक है। और राम सिंह सेकंड के समय में ही याद रखिएगा राम प्रकाश थिएटर की स्थापना की गई, थिएटर सिनेमा जगत विकसित करने के लिए, सिनेमा जगत, तो कला को बढ़ावा देने के लिए तो मदरसा हुनरी और सिनेमा जगत को बढ़ावा देने के लिए राम प्रकाश थिएटर, ये दोनों ही कार्य महाराजा राम सिंह सेकंड के समय, ठीक है। Option number A is correct answer. हाँ याद रखिएगा, ठीक है। चलिएगा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा क्षेत्र मीरा पुरस्कार से संबंधित है? मीरा पुरस्कार बताइए, मीरा पुरस्कार देखिएगा एक अकादमी है जिसका नाम है, नोट कर लीजिएगा, राजस्थान साहित्य अकादमी। चलिए देखिए यहां से ये समझ लीजिए कि एक मास्टर कैप्सूल से लिख रहा हूं मैं, एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है मास्टर कैप्सूल।
देखिए, राजस्थान साहित्य अकादमी, क्वेश्चन आएगा, याद रखिएगा इस पेज से। राजस्थान साहित्य अकादमी, याद रखिएगा इसकी स्थापना। राजस्थान साहित्य जो अकादमी है, इसकी जो स्थापना है वो 28 जनवरी 1958, याद रखिएगा। कहां पर? याद रखिएगा उदयपुर। यहां से एक पुरस्कार दिया जाता है जिसका नाम है मीरा पुरस्कार। पता चल गया होगा कि मीरा पुरस्कार किस क्षेत्र में है? साहित्य क्षेत्र में। याद रखिएगा यहां से एक पत्रिका निकाली जाती है मधुमती। कौन सी? मधुमती। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए याद रखिएगा ये, ठीक है। राजस्थान साहित्य अकादमी, डायरेक्ट वन लाइनर क्वेश्चन आता है, ठीक है। एक आपके सामने और भी जो इंपॉर्टेंट है वो भी लिख देता हूं। राजस्थानी, राजस्थानी कला, पहले इंपॉर्टेंट ये लिखिएगा, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट वर्तमान में चर्चा का विषय। जवाहर कला केंद्र, जवाहर कला केंद्र। और ये जो जवाहर कला केंद्र है इसके बारे में देखिए, एक तो ये कब स्थापित है तो 1993 में, ठीक है। कहां पर स्थापित है तो याद रखिएगा जयपुर में। याद रखिएगा वास्तुकार कौन है, वास्तुकार तो याद रखिएगा Charles Correa, Charles Correa important. लगे हाथ ये भी याद रख लीजिएगा रविंद्र मंच, याद रखिएगा ये जो रविंद्र मंच है इसकी स्थापना है 1963, ये कहां पर है याद रखिएगा जयपुर में। दोनों को आराम से, वो 93 है ये 63 है, ये आपको याद रखना होता है, ये आपको याद रखना होता है, ये इंपॉर्टेंट, जवाहर कला और रविंद्र मंच, ठीक है। एक, एक यहां पर लिख रहा हूं राजस्थानी भाषा साहित्य एवं संस्कृति अकादमी। और राजस्थानी भाषा साहित्य और संस्कृति जो अकादमी है ये कहां पर है तो याद रखिएगा बीकानेर। स्थापना कब है? ये 1993 है, ये 1963 है, ये 1983 है, 1983। याद रखिएगा इसके द्वारा एक पत्रिका निकाली जाती है जिसका नाम है जागती जोत, जागती जोत। और इसके द्वारा एक पुरस्कार दिया जाता है सूर्यमल मिश्रण पुरस्कार, सूर्यमल मिश्रण पुरस्कार, ठीक है। और एक आप मुझे कमेंट करके बताना, रूपायन संस्थान की स्थापना, रूपायन संस्थान की स्थापना कहाँ और कब की गई? ये आपके लिए है, बताइए। बताइए। बिल्कुल शाबाश। तो यहाँ से क्वेश्चन बनने की संभावना है। यहाँ पर क्या पूछा गया कि मीरा पुरस्कार किससे संबंधित है? याद रखिएगा साहित्य से, ठीक है। ये रही पूरी कहानी आपके सामने। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला है मरुवाणी क्या है? मरुवाणी क्या है बताइए। मरुवाणी क्या है? याद रखिएगा मरुवाणी एक पत्रिका है जयपुर से, राजस्थान भाषा की मासिक पत्रिका, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर है बी इज करेक्ट आंसर, ठीक है। चलिए लीजिएगा अगला और बड़ा शानदार क्वेश्चन। क्वेश्चन है अनमेल विवाह और बाल विवाह निषेध अधिनियम सबसे पहले अलवर रियासत ने किस वर्ष बनाया? देखिए एक तो क्वेश्चन ये बनता है आपको कि अनमेल विवाह और बाल विवाह <clears throat> सबसे पहले अधिनियम किस रियासत ने बनाया था? याद रखिएगा अलवर। ऐसे भी बन सकता है, यहां पर तो फिलहाल दे दिया साथ में, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन ये बन सकता कि अनमेल विवाह और बाल विवाह पर अधिनियम कद, याद रखिएगा दस, ऐसे याद रखिए ना, दस बारह तेरह, सॉरी दस बारह उन्नीस सौ तीन, दस बारह उन्नीस सौ तीन, ऑप्शन नंबर बी। अच्छा अगला क्वेश्चन, इस समय अलवर रियासत के शासक कौन? याद रखिएगा जयसिंह। ये भी एक क्वेश्चन बनता है। तो तीन तरीके के क्वेश्चन बनते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ बिल्कुल सही है, 1903 के अंदर अनमेल विवाह और बाल विवाह, ठीक है। हाँ अगला लीजिए, अगला क्वेश्चन है राजस्थान के रीति रिवाजों में आणो क्या है? और ये पिछली बार आरएस में आया था, लीजिएगा बताइए। हाँ बताइए, राजस्थान के रीति रिवाजों में आणो क्या है? विवाह के पश्चात दुल्हन को दूसरी बार ससुराल भेजना क्या कहलाता है? आणो। ये पिछली बार आया, इस बार हो सकता है कि आ जाए गोना क्या है? गोना या फिर जिसे आप बोलते हैं मुकलावा, विवाह के बाद दुल्हन को पहली बार ससुराल भेजना क्या है? मुकलाओ या गोना। दूसरी बार भेजना क्या है? आणो। ठीक है, याद रखिएगा। हाँ बिल्कुल। और सेशन आपके लगातार है। अब देखिए, जैसे कल आपके चार बजते ही, कल शाम के चार बजते ही आपके राजस्थान की राज व्यवस्था की क्लास है, राजस्थान की राज व्यवस्था, और बहुत ही इंपॉर्टेंट कार्तिक सर लेकर आएँगे आपके लिए, बहुत ही शानदार। और पॉलिटी आपके एग्जाम के लिए कितनी इंपॉर्टेंट है ये आपको खुद को पता है, ठीक है, याद रखिएगा। हाँ ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन थोड़े, ये शब्दावली से क्वेश्चन है। जैसे चिकनी कोथली क्या है बताइए, चिकनी कोथली क्या है? पुत्र जन्मोत्सव की एक रस्म है, शादी की एक रस्म है, मृत्यु पर एक रस्म है, या नए गृह प्रवेश की एक रस्म है। चिकनी कोतली क्या है बताइए, चिकनी कोतली क्या है? देखिएगा, वर पक्ष द्वारा, वर पक्ष द्वारा वधु पक्ष, वर पक्ष द्वारा याद रखिएगा वधु पक्ष को सुहाग से संबंधित, वर पक्ष द्वारा वधु पक्ष को सुहाग से संबंधित सामग्री भेजना क्या कहलाता है? चिकनी कोतली। और यहां पर चिकनी कोतली का तात्पर्य होता है शादी की एक रस्म, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ बिल्कुल शाबाश, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिएगा, अब ये तो आप सब जानते हैं, हम सब ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो हमें इसका आइडिया है। देखिए, बडार भोज किस अवसर पर रखा जाता है? बडार जो भोज है वो किस अवसर पर रखा जाता है? देखिए, यदि जीमण की बात करानी आप तो दो जीमण जाना आप, एक तो जाना मोसर और एक जाना बडार भोज। मोसर तो है याद रखिएगा मृत्यु, ठीक है, बारहवें दिन करिया करें ना, वो है मृत्यु के अवसर पर किया गया भोज मोसर कहलाता है। कई बार जीवित रहते ही कर दिया करे वो हुआ करे जोसर। बडार भोज जो है याद रखिएगा ये है आपके विवाह से संबंधित, विवाह के समय रिसेप्शन है, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर है सी इज करेक्ट आंसर. तो मृत्यु के समय याद रखिएगा मोसर, और याद रखिएगा विवाह से संबंधित है बडार।
चलिए अगली बात देखिएगा। अगला है राजस्थानी संस्कृति में ओलंदी क्या है? ओलिंदी होता है ना, ओलिंदा, ओलिंदी। अब तो ये धीरे धीरे परंपरा लुप्त सी हो गई है, लेकिन पहले आपको पता होगा जब शादी वगैरह होती थी, हाँ, वधु जब पहली बार अपने ससुराल जाती थी शादी वादी करके, शादी के समय, उस समय उसके साथ में हाँ एक पुरुष और एक महिला को भेजा जाता था। पुरुष तो कहलाता है ओलिंदा और वो महिला कहलाती है ओलिंदी। यानी कि नववधु के साथ जाने वाली लड़की या स्त्री क्या कहलाती है? ओलिंदी, और जो पुरुष जाता है वो कहलाता है ओलिंदा। अब तो ये परंपरा सी है नहीं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, कसुमल रंग का अर्थ क्या है? कसुमल रंग का अर्थ क्या है? लाल, काला, नीला या पीला? देखिएगा, अब आप कहेंगे सर ये क्वेश्चन कहां से निकल के आया? ये भी एक कहावत से ही क्वेश्चन है। जैसे देखिए, एक ढोला, एक ढोला दूजी मरवण, एक ढोला दूजी मरवण, तीजो कसुमल रंग, ये कहावत है। एक ढोला दूजी मरवण तीजो कसुमल रंग, निम्न में से कसुमल रंग किस प्रकार का है? लाल है, काला है, नीला है या पीला है? बताइए। हम्म, एक ढोला दूजी मरवण तीजो कसुमल रंग, और ये जो कसुमल है ये किस प्रकार का रंग है? याद रखिएगा लाल रंग। Option number A is correct answer. बड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये, याद रखिए ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में इंपॉर्टेंट है आपके लिए। हम्म, बिल्कुल, एक ढोला दूजी मरवण। चलिए बिल्कुल अगला क्वेश्चन लीजिए। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि भील जनजाति के पुरुष कमर पर जो वस्त्र लपेट रखते हैं उसे क्या कहा जाता है? देखिए तीन प्रकार के वस्त्र मैं आपके सामने लिखूंगा। एक तो है कछाबू, एक है खोयतू और एक है पोत्या। तीन प्रकार के, तीन प्रकार के वस्त्र आपके सामने लिखे हुए हैं, ठीक है। अब देखिए इन तीनों की क्या क्या खास बात है, कच्छाबू, खोयतू और पोतिया। देखिए खोयतू और पोतिया की यदि हम बात करते हैं तो याद रखिएगा ये तो पुरुषों द्वारा है, याद रखिएगा ये तो किसके द्वारा है? पुरुषों द्वारा, याद रखिएगा। कच्छाबू जो है वो महिला द्वारा। कई बार तो ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब इनसे थ्योरेटिकल क्वेश्चन कैसे याद रखिएगा, भील पुरुषों द्वारा सिर को ढकने के लिए जो कपड़ा बांधा जाता है उसे पोतिया बोलते हैं। सब बोलेंगे ना आप, वैसे पोतिया। खोइतू क्या है तो याद रखिएगा पुरुषों द्वारा कमर पर लपेटे रखते हैं, उसे क्या कहा जाता है? याद रखिएगा, खोइतू। उसे क्या कहते हैं? खोइतू। और कछाबू क्या है? तो ये इंपॉर्टेंट याद रखिएगा। हाँ कछाबू जो है, वो है आपके महिलाओं द्वारा घाघरा। वो क्या है आपके कछाबू। ठीक है? हाँ। छोटा घाघरा होता है ये। याद रखिएगा, यहाँ पर है option number A is correct answer, खोइतू है ये। ठीक है? हाँ। लीजिए, अगला। अगला है आपके सामने जोधपुरी साफा को प्रसिद्ध करने का श्रेय किसे दिया जाता है? यूनिक सा क्वेश्चन है भाई। पहला तो यह है कि जोधपुरी साफा कहाँ का प्रसिद्ध है तो बताने की आवश्यकता है नहीं, जोधपुर। ठीक है? हाँ। इसको प्रसिद्ध करने का श्रेय जो दिया जाता है महाराजा जसवंत सिंह को है, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी। और वर्तमान में भी यदि आप चर्चा करेंगे तो जोधपुरी जो साफा है वो यहाँ पूरे भारत से लेकर विदेशों तक चर्चित है। ठीक है? हाँ, जब भी मोदी जी भारत में किसी स्पेशल काम, स्पेशल उद्घाटन करते हैं, जैसे लाल किले पर यदि तिरंगा लहराएँगे तो उस समय भी वो कौन सा साफा पहनेंगे? जोधपुरी साफा। इतना प्रचलित है ये। ठीक है, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर है बी इज करेक्ट आंसर. लीजिए, अगला है राजस्थान के संदर्भ में पचेवड़ा क्या है? पंचवेड़ा, पंचेवड़ा बताइए ये क्या है? झटपटी, कच्ची मिट्टी के खिलौने, मोटी सूती शोल या हस्त निर्मित कागज। हस्त निर्मित कागज के लिए याद रखिएगा सांगानेर स्थान प्रसिद्ध है। ठीक है, ये एक डायरेक्ट वन लाइनर क्वेश्चन आ जाता है। जैसे झटपटी जो कला है वो कहाँ की है? जसोल की प्रसिद्ध है, याद रखिएगा। ठीक है, हाँ, कच्ची मिट्टी के खिलौनों के लिए कौन सा प्रसिद्ध गाँव है? याद रखिएगा बू नरावता। बू नरावता, बू नरावता है आपके नागौर, खजवाना यहां पर है ना आपके, हाँ, खजवाना, खुड़खुड़ा, बू नरावता, नागौर। ये क्या है? तो याद रखिएगा सर्दियों में, सर्दी में ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर मोटी सूती जो सोल ओढ़ी जाती है उसे कहा जाता है, याद रखिएगा। हाँ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने, देखिए क्या कह रहा है, पूछा जा रहा है, हम्म, निम्न में से कौन सा वस्त्र राजस्थान में प्रतिष्ठा का सूचक माना जाता है? निम्न में से ऐसा कौन सा वस्त्र है जो कि राजस्थान में प्रतिष्ठा का सूचक है? साड़ी है, अचकन है, पगड़ी है या अंगोछा है? हाँ बताइए। राजस्थान में, राजस्थान में पूछ रहा है ये, याद रखिएगा राजस्थान में प्रतिष्ठा का जो सूचक है वो है पगड़ी।
याद रखिएगा, एक बताइए कि पगड़ी का दस्तूर क्या होता है? पगड़ी का दस्तूर कब, ये क्या होता है ये भी बताइएगा। तब तक याद रखिएगा, विश्व की सबसे बड़ी पगड़ी कहां रखी हुई है? एक क्वेश्चन है और भी, विश्व की सबसे बड़ी पगड़ी, याद रखिएगा कि विश्व की जो सबसे बड़ी पगड़ी है वो रखी हुई है आपके बागोर की हवेली। विश्व की सबसे बड़ी पगड़ी है आपके बागोर की हवेली। याद रखिएगा ये कहां पर है? उदयपुर के अंदर। और इसे क्या कहा जाता है? बागोर की हवेली, उदयपुर, विश्व की सबसे बड़ी पगड़ी। और याद रखिएगा इसका बागोर की हवेली जो है इसका निर्माण किसने करवाया है? अमरचंद बड़वा ने। और याद रखिएगा यहां पर पगड़ियों का संग्रहालय भी है, यह भी ध्यान रखिएगा। क्या कहा जाता है? पगड़ियों का संग्रहालय, म्यूजियम, ठीक है। तो विश्व की सबसे बड़ी पगड़ी याद रखिएगा बागोर की हवेली है उदयपुर में, ठीक है। हाँ हाँ, अच्छा ऐसे चलिए बता दीजिए फिर, मोठड़े का साफा कब पहना जाता है? मोठड़े का साफा, हम्म। चलिए बिल्कुल, चलिएगा अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर है आपके सामने नेक्स्ट, क्या पूछ रहा है देखिए, बख्तरी वस्त्र क्या है? बख्तरी वस्त्र क्या है? ग्रामीण क्षेत्र में पुरुषों के शरीर के ऊपरी भाग में पहना जाने वाला वस्त्र, ग्रामीण क्षेत्र में पुरुषों के शरीर के कमर के नीचे भाग में पहना जाने वाला वस्त्र, ग्रामीण पुरुषों के सिर का वस्त्र है, या फिर ग्रामीण महिलाओं के वस्त्र है। बख्तरी क्या है बताइए। और एक बार तो ऐसे पूछा गया कि मिर्जोई, दुतई, ये ऐसे शब्द देकर पूछा गया है, याद रखिएगा। हम्म, गाबा और गद्दर क्या है, ऐसे देके आपको पूछ लेगा कि मिर्जाई, दुतई, गाबा और गद्दर क्या है, याद रखिएगा ये सब बख्तरी वस्त्र हैं, बिल्कुल याद रखिएगा, बिल्कुल ठीक है जी, बिल्कुल सही है। ग्रामीण क्षेत्र में पुरुषों के शरीर के ऊपरी भाग में पहना जाने वाला जो वस्त्र है उसे क्या बोलते हैं? बख्तरी, जिसके अलग अलग भाग मिर्जोई, दुतई, गाबा, गद्दर, ठीक है। हाँ हाँ, बागड़ी भाषा बनियान बोले, बिल्कुल। लीजिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है मारवाड़ में दामनी क्या है बताइए। हाँ मारवाड़ में <clears throat> दामनी क्या है? एक प्रकार का नृत्य, इनमें से कोई नहीं, एक प्रकार का लोकगीत, एक प्रकार की ओढ़नी। बताइए दामनी क्या है? सॉन्ग है वही, <clears throat> दामन नीचे पेरी जूती। दामनी का मतलब मारवाड़ में एक प्रकार की ओढ़नी होती है, याद रखिएगा। एक प्रकार की क्या होती है? ये ओढ़नी होती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? एक तरफ आभूषण है, एक तरफ मानव अंग है, और पूछा जा रहा है कौन सा सुमेलित नहीं है, बताइए। हाँ <clears throat> नहीं, दुल्हा और दुल्हन की जूतियां <clears throat> बिनोटा कहलाती है। दुल्हा दुल्हन की जूतियां बिनोटा कहलाती है, ठीक है। यहां पर पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है। हाँ देखिए तगड़ी है ये, एक तो टाइपिस्ट जो है, तगड़ी है कमर का, याद रखिएगा। सुरलिया है कान का, अच्छा सुरलिया कान का भी है और कान का एक अगोटिया भी है, याद रखिएगा, ठीक है। तिमणिया या थमणिया याद रखिएगा गले का है। रमजोड़ जो है वो कलाई का नहीं है, <clears throat> हाँ याद रखिएगा। रमजोड़ पैर का है जी, रमजोड़ पैर का है, याद रखिएगा, <clears throat> ठीक है। लीजिए अगला क्वेश्चन बताइए, ये तो आप जानते ही हैं। राजस्थान में किसी महिला द्वारा दांतों के बीच में सोने की कील जड़वाने को कहा जाता है क्या? दांतों के बीच में सोने की कील जड़ाते हैं ना, उसे क्या बोलते हैं? टोंटी, भोंगली, पिंपल पन्ना या चूंप। देखिएगा एक तो होता है चूंप, एक है आपके चौंप, याद रखिएगा। चूंप लगाते हैं दांतों में, चूंप पहनते हैं नाक में, ये भी पूछे जाते हैं अक्सर। और ये तो आप समझ गए, चौंपा दिराए करे दांतम, तो दांतों के होते हैं, चौंप है, रखन है, हाँ <clears throat> यही तो है, ठीक है। चलिए चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। पूछा जा रहा है पलाण एक है, पलाण क्या है? एक लोक वाद्य यंत्र है, घोड़े पर रखी जाने वाली काठी है, ऊंट पर रखी जाने वाली काठी है, या गोरबंद का समानार्थी शब्द है? बताइए। देखिएगा बात करते हैं ऊंट के आभूषणों की।
ऊँट के आभूषणों की हम बात करते हैं तो तीन बातें तो बड़ी खास है। एक तो है गोरबंद, एक है मोरखा, एक है आपके ये लीजिए पलान, या इसे ही बोलते हैं काठी। देखिए गोरबंद ऊँट के गले का आभूषण है, गे से गोरबंद, गे से गला। ऊँट के मुख का आभूषण है मोरखा, मे से मुख, मे से मोरखा। ऊँट के पीठ का आभूषण है पे से पलान, पे से पीठ। ये सारे के सारे ऊँट की है, याद रखिएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर है सी इज करेक्ट आंसर, ऊँट से संबंधित, ठीक है। <clears throat> हाँ याद रखिएगा, याद रखिएगा। <clears throat> अगला क्वेश्चन लीजिए, क्वेश्चन नंबर है नेक्स्ट आपके सामने। ऐसे क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, यूनिक सा क्वेश्चन होता है। मुझे आपसे उम्मीद है कि आप सभी जो जुड़े हुए हैं इसका आंसर कतई गलत नहीं करेंगे। बस थोड़ा सा ध्यान दीजिए इधर और इसका आंसर बताइए। महिलाओं के गहनों का सिर से पैर तक सही क्रम है, सिर से पैर तक सही क्रम बताना है। सिर से पैर तक, ये लीजिए आपके सामने कुछ आभूषणों के नाम हैं, आपको ये बताना है, सिर से पांव तक क्रम बताना है। लीजिए, यूनिक सा क्वेश्चन है जी। और आप में देख लीजिए इनमें से कौन कौन से आभूषण, अच्छा सब ऑप्शनों में एक ही प्रकार के आभूषण है, बस इनको क्रम से जमाना है। चलिए कोई नहीं, सबसे पहला देख लीजिए सिमिलरिटी किसमें है, बोर। आप सब जानते हैं कि सबसे ऊपर सिर पर जो पहना जाता है उसे क्या बोलते हैं, बोर। ये लीजिए सिर पर। दूसरा कौन सा है, बिंदिया। बिंदिया भी है, टीडी भड़को। आप सब जानते हैं कि बोर, भाई जैसे ये बोर है सिर पर, और बोर के नीचे ही क्या होता है, टीडी भड़को। तो बोर, बोर के बाद में इनमें से जो आभूषण पहना जाएगा वो है टीडी भलको, ठीक है, टीडी भलको। उसके बाद में यहां पर क्या दे रखा है, बिंदिया है, गलपटियो है, चूंप है, कड़ला है, नत। बिंदिया भाई ये बोर बांध रही है, एक बाद में टीडी भड़को है, यहां पर क्या है, बिंदी, बस। फिर इसके बाद में आ जाएगी बिंदिया। बिंदियों के बाद में अच्छा गलपेटियो गला में है, चूंप ठीक है। अच्छा नथ लीजिए, नथ है आपके नाक में, ठीक है। उसके बाद में चूंप, चूंप है दांत में, चूंप है आपके कहां पर, दांत में। फिर है गलपटियो, गले के अंदर गलपटियो, ये लीजिए हाथों में है। फिर कड़ला, ये सिर से पैर तक क्रम से है, ठीक है। यहां पर जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, बोर, टीडी भड़को, बिंदिया, नथ, चूंप, गलपट्टी और कड़ला। ये सब कड़ला पैर के अंदर, कड़ला पैर में पहने जाते हैं ना, हाँ। और सिर, सिर से लेकर पैर तक। गलपटिया याद रखिएगा ये गले का है, चूंप याद रखिएगा दांतों में लगाते हैं, नत नाक में पहनते हैं, और ये तो तीनों है ही सिर पे ही, ठीक है, याद रखिएगा। तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी इज करेक्ट आंसर. चलिए अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, लीजिए ये देखिए, जेला, जमेला, पिंपल पत्ता, अंगोटिया शरीर के किस अंग के आभूषण हैं? जेला, जमेला, पिंपल पत्ता और अंगोटिया किस प्रकार का है बताइए। हाँ बताइएगा। तो ऐसे पिंपल पन्ना, अगोटिया, अच्छा एक सुरीलिया और लिख लीजिए। ये सारे के सारे जो आभूषण हैं ये कान के हैं, याद रखिएगा, ठीक है। ये तो सारे हो जाएंगे जी। लीजिए इस प्रकार से क्वेश्चन आ गया, एक तरफ शरीर के अंग दे दिए और एक तरफ आपके आभूषणों के नाम। कह रहा है मिलान करिए, करिए फिर करिएगा। हम्म। शरीर के अंग है एक तरफ, एक तरफ है आपके आभूषण। देखिए सिर, इनमें से मेमंद जो है वो सिर पर लीजिए, डायरेक्ट वन लाइनर क्वेश्चन है, ठीक है। कणगति कमर, कालो डोरो, अब ये पैरों में पहनते हैं, पहले कमर में ही था ये। रिमजोड़ याद रखिएगा पैरों में और गले में हंसली। तो ऐसे जब कोई क्वेश्चन आए तो पहले वही प्रयास करिए कि आपको कौन सा आता है, क्या पता उसी से मिलान होकर सही हो जाए। कोशिश तो यही करनी है आपको, ठीक है। लीजिए अगला है, बलिया आभूषण कहां पहना जाता है, ये बताइएगा। इसी प्रकार से दो है, बलिया और बुलाक, बताइए बताइए दोनों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बताइए। याद रखिएगा बुलाक है नाक का, ये भी वन लाइनर बन सकता है। बलिया है हाथ का, याद रखिएगा दोनों ही इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। जैसे चूंप और चौंप है, जैसे नोगरी और नेवरी है, याद रखिएगा, ठीक है। ऐसे पूछे जाते हैं भाई, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, तेधड़ आभूषण पहना जाता है, तेधड़, ये भी यूनिक है, ठीक है, ये भी क्या है, यूनिक है, बताइए। तेधड़ याद रखिएगा स्त्रियों के पैरों में पहना जाता है तेधड़ आभूषण, ठीक है। हम्म, पैरों में याद रखिएगा तेधड़, बिल्कुल शाबाश। लीजिएगा अगला और बड़ा शानदार क्वेश्चन आया आपके सामने, बताइए इसका आंसर क्या पूछा जा रहा है। जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान के किन जिलों में अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जनजाति का जिले की कुल जनसंख्या में प्रतिशत सबसे कम पाया जाता है? सबसे कम प्रतिशत कहां पाया जाता है? अनुसूचित जनजाति में पूछ रहा है, बताइए।
बिल्कुल शाबाश। ऑप्शन नंबर याद रखिएगा ए इज़ करेक्ट आंसर. सबसे कम बीकानेर, दूसरे नंबर पर याद रखिएगा नागौर, ठीक है, ऐसे भी पूछा जाए तो option number A is correct answer है भाई। लीजिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, भील जनजाति में पेय पदार्थ हेतु किस वृक्ष या पौधे का अधिक उपयोग किया जाता है? भील जनजाति द्वारा पेय पदार्थ हेतु किस वृक्ष या पौधे का अधिक उपयोग किया जाता है? देखिएगा, आदिवासियों का कल्प वृक्ष किसे कहा जाता है? आदिवासियों का कल्प वृक्ष याद रखिएगा, आदिवासियों का कल्प वृक्ष जो है वो है आपके महुआ, क्योंकि महुआ से बनती है देशी शराब, और महुआ से बनने वाली जो देशी शराब है वो है महुड़ी, महुड़ी। याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर है डी इज करेक्ट आंसर, महुआ, ठीक है, याद रखिएगा, बिल्कुल सभी के बिल्कुल शानदार है जी, डी इज करेक्ट आंसर. चलिए अगला क्वेश्चन, हाँ बताइए भाई, इसका बड़ा शानदार सा बताइए आंसर। एक तरफ राजस्थान की जनजातियाँ हैं और एक तरफ उनका क्षेत्र है, पूछ रहा है मिलान करिए, शहरिया कहाँ पर है, गरासिया कहाँ पर है, डामोर कहाँ पर है और मीणा कहाँ पर है, बताइए। देखिए शहरिया की आप बात करेंगे तो प्रमुख रूप से कहाँ पर है, बारह। गरासिया की बात करेंगे तो प्रमुख रूप से कहाँ पर है, सिरोही। डामोर की बात करेंगे तो सिमलवाड़ा पंचायत समिति, और सिमलवाड़ा पंचायत समिति कहाँ पर है, डूंगरपुर। तो यही तो है, तो बस अब तो मिलान हो ही गया है, हम्म, देख लीजिए। शहरिया है आपके बारह कोटा, लीजिए, ठीक है, और ग्रासिया ही आपके, ये लीजिए उदयपुर और सिरोही, और डामोर हो गया है आपके सामने, लीजिए डूंगरपुर, मीणा है जयपुर दौसा, बस, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल, सी इज करेक्ट आंसर, ये लीजिए बिल्कुल सटीक आंसर है। अगला क्वेश्चन लीजिए, अगला है, लीजिए अगला क्वेश्चन है, बीजा वे माला राजस्थान की किस जनजाति की शाखाएँ हैं, बताइए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बीजा वे माला किस जनजाति की शाखाएँ हैं, बताइए। सांसी, डामोर, शहरिया या कंजर? याद रखिएगा सांसी जनजाति, ये आपके कहां पर, सांसी जाति याद रखिएगा भरतपुर। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बीजा वे माला याद रखिएगा।
हाँ लीजिए अगला क्वेश्चन। अगला है, राजस्थान में उंदरिया पंथ किसमें प्रचलित है? देखिएगा, पंथ की हम बात करते हैं तो एक तो याद रखिएगा कामड़िया पंथ। कामड़िया पंथ की आप बात करते हैं तो याद रखिएगा ये तो है आपके रामदेव जी द्वारा। एक है आपके कुंडा पंथ, कुंडा पंथ है याद रखिएगा राव मलिना जी द्वारा, मलिना जी द्वारा। एक है दादू पंथ, ये है आपके संत दादू दयाल द्वारा, संत दादू दयाल। और यहां पर एक आपके सामने है उंदरिया पंथ, याद रखिएगा ये जो उंदरिया पंथ है ये है भीलों से संबंधित। ऑप्शन नंबर है आपके सामने A is a correct answer, याद रखिएगा, ठीक है। अगला लीजिए, अगला है फायरे फायरे किस जनजाति से रणघोष है? फायरे फायरे किस जनजाति से रणघोष है? देखिए इस प्रकार के दो है, एक तो आपके सामने है फायरे फायरे, एक है आपके सामने फतेह फतेह। दो बिंदु है आपके सामने, फायरे फायरे और फतेह फतेह। देखिएगा फायरे फायरे तो याद रखिएगा ये तो भीलों द्वारा युद्ध नृत्य के तहत किया जाता है, युद्ध नृत्य के तहत। और ये जो फतेह फतेह घोष है याद रखिएगा ये होता है आपके फायर डांस अग्नि नृत्य के समय। तो युद्ध नृत्य में होता है फायरे फायरे भील जनजाति द्वारा, और अग्नि नृत्य में होता है याद रखिएगा फतेह फतेह जसनाती संप्रदाय के लोगों द्वारा, ठीक है, याद रखिएगा। तो यहां पर ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, आपके ए इज करेक्ट आंसर, याद रखिएगा, ठीक है, भील जनजाति द्वारा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट लीजिए, धारी संस्कार बताइए, धारी संस्कार, धारी संस्कार राजस्थान की किस जनजाति में प्रचलित? वैसे तो ये सभी जातियों में भी है। पहले ऐसा हुआ करता था कि जब किसी घर में बड़े बुजुर्ग की मृत्यु होती थी तो फिर एक बड़ा सा पात्र जैसे कुंडो बोल लिया करा या परात बोल देते हैं, उसमें आटा वाटा डाल के छत पर रख देते थे, वो भी ढक के। उसके बाद में सुबह देखते हैं कि उस आटे पर जिसके चिन्ह मंडे होते हैं, फिर वो जो बुजुर्ग गुजरा था वो अब उस जूनी में चला गया। ऐसा मतलब परंपरा सी रही है। यहां पर डायरेक्ट है कि धारी जो संस्कार है वो आपके किस जनजाति से है, याद रखिएगा शहरिया। एक याद रखिएगा सहरिया जनजाति का कुंभ किसे कहा जाता है, याद रखिएगा सीताबाड़ी का मेला। सीताबाड़ी का जो मेला है इसे शहरिया जनजाति का क्या बोलते हैं, कुंभ। और याद रखिएगा सीताबाड़ी का जो मेला है वो भरता है केलवाड़ा। केलवाड़ा कहां पर है, याद रखिएगा बारह में। तो ये तो शहरिया जनजाति का कुंभ है। याद रखिएगा एक आदिवासियों का कुंभ है, और आदिवासियों का जो कुंभ है वो है आपके सामने बणेश्वर धाम, बणेश्वर धाम नवाटापरा डूंगरपुर। बताइए यहां पर मेला कब भरता है? बताइएगा ये मेला कब भरता है, फटाफट बताइए। बिल्कुल, बहुत ही शानदार। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला है हेलेरू संस्था संबंधित है या हेलरू किससे संबंधित है? ग्रासिया जनजाति से, शहरिया जनजाति से, भील जनजाति से या फिर मीणा जनजाति से? बताइए। याद रखिएगा ये जो संस्था है ये आपके गरासिया जनजाति में सहकारी संस्था, याद रखिएगा सहकारी संस्था है उसे कहा जाता है, ठीक है। ग्रासिया जनजाति याद रखिएगा सर्वाधिक कहां पर है? सिरोही में। याद रखिएगा इनका जो प्रसिद्ध मेला है वो भी भरता है आपके सियावा में। सियावा में भरता है ना आपके कौन सा? सियावा का घोर मेला, जिसे बोला जाता है मनखारो मेलो, मनखारो मेला, याद रखिएगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मनखारा मेला, बिल्कुल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो ग्रासिया जनजाति याद रखिएगा बिल्कुल। हम्म, सिरोही सर्वाधिक ग्रासिया याद रखने आपको। मेला याद रखिएगा सियावा का गोर मेला जिसे मनखारो मेला कहा जाता है। यह संस्था आपके option number A is correct answer, ठीक है। चलिए बिल्कुल शाबाश। अगला क्वेश्चन लीजिए। अगला है डड की उपबोली किस भाषा से संबंधित है? डड की जो उपबोली है ये किस भाषा से संबंधित है बताइए। मेवाड़ी, ढूंढाड़ी, मारवाड़ी या हाड़ौती? बिल्कुल शाबाश। डड की जो उपबोली है याद रखिएगा ये आपके जैसलमेर, याद रखिएगा जोधपुर, बीकानेर, इन क्षेत्रों की अंदर है। और ये किसकी उपबोली है तो याद रखिएगा मारवाड़ी की। किसकी उपबोली है? मारवाड़ी की, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए अगला क्वेश्चन। अगला है ग्रियर्सन ने किस बोली को भिल्ली बोली की संज्ञा दी? जॉर्ज अब्राहिम ग्रियर्सन, याद रखिएगा जॉर्ज इब्राहिम ग्रियर्सन जिन्होंने सर्वप्रथम राजस्थानी भाषा का वैज्ञानिक वर्गीकरण किया। राजस्थानी भाषा का वैज्ञानिक वर्गीकरण करने वाले प्रथम, याद रखिएगा, George Ibrahim Grierson. George Ibrahim Grierson ने वागड़ी बोली को याद रखिएगा बताया था भिल्लों की बोली। वागड़ी बोली को क्या बताया था? भिल्लों की बोली, जिसे कहा गया भिल्ली बोली। भिल्ली बोली याद रखिएगा। और वागड़ी बोली याद रखिएगा वागड़ क्षेत्र में। क्षेत्र कौन सा है? वागड़। वागड़ का मतलब आप समझ गए होंगे डूंगरपुर और बांसवाड़ा। डूंगरपुर और बांसवाड़ा, वागड़ क्षेत्र में ही बोली जाती है कौन सी? वागड़ी। एक याद रखिएगा, पूछा जाए बांगड़ी हनुमानगढ़, लेकिन काफी बार देखा गया है कि एग्जामिनर बांगड़ी पूछता है और फिर हनुमानगढ़ ऑप्शन में नहीं देता है, ऑप्शन में देता है डूंगरपुर बांसवाड़ा। ठीक है, <clears throat> ये भी आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर है आपके ए इज करेक्ट आंसर. ठीक है, अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन है, बताइए, बड़ा ही इंपॉर्टेंट। वेली किशन रुक्मणी किस भाषा का ग्रंथ है? वेली किशन रुक्मणी किस भाषा का ग्रंथ है? पूर्वी मारवाड़ी का है, उत्तरी मारवाड़ी का है, दक्षिणी मारवाड़ी है या उत्तर पूर्वी मारवाड़ी है? हम्म, देखिए वेली किशन रुक्मणी, सबसे पहले तो इसके लेखक कौन है, याद रखिएगा। देखिए very very important, Veli Kishan, Veli Kishan Rukmini. देखिए वेली किशन रुक्मणी की हम चर्चा करते हैं तो देखिएगा सबसे पहली बात यह है कि ये जो वेली किशन रुक्मणी की है ये कौन सी भाषा में है, तो याद रखिएगा। अच्छा वैसे क्वेश्चन पूछा जाए तो याद रखिएगा उत्तरी मारवाड़ी, ठीक है, ऐसे भी पूछा जाए, पूछा जाए ये कौन सी शैली में रचित है तो याद रखिएगा डिंगल। पूछा जाए ये रचना किसके द्वारा है, लेखक कौन है, तो याद रखिएगा पृथ्वीराज राठौड़। याद रखिएगा पृथ्वीराज राठौड़ जी ने कहा जाता है डिंगल का हेरोश। पृथ्वीराज राठौड़ को डिंगल का हेरोश किसने कहा है, तो याद रखिएगा L P Tessitore, L P Tessitore ने। याद रखिएगा वेली किशन रुक्मणी जिसे पांचवां वेद एंड उन्नीसवां पुराण कहा है, पांचवां वेद व उन्नीसवां पुराण किसने कहा है? तो याद रखिएगा दुरसा आडा ने। दुरसा आडा आपने नाम सुना होगा, ये वही व्यक्ति है जिसने महाराणा प्रताप की मृत्यु का समाचार अकबर तक पहुंचाया था। ठीक है, इसके अलावा याद रखिएगा इसे दस हजार घोड़ों का बल बताया है और ऐसी बात कर सकता है कर्नल जेम्स टोड, याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। पृथ्वीराज राठौड़ ने वेली किशन रुक्मणी की जो रचना की है वो की है आपके गागरोन किले में, गागरोन किले में, जो कि कहां पर है? याद रखिएगा झालावाड़ में, जो कि राजस्थान का प्रसिद्ध जल दुर्ग है, आहू वे काली सिंध के संगम पर बना हुआ है। याद रखिएगा पृथ्वीराज राठौड़ को गागरोन किले की जागीर किसके द्वारा दी गई थी? तो याद रखिएगा अकबर द्वारा। आपको पता होगा 1570 नागौर दरबार लगा था, 1570 नागौर दरबार लगा था, ठीक है, याद रखिएगा। तो यहां पर आपके सामने क्वेश्चन था कि वेली किशन रुक्मणी किस भाषा, याद रखिएगा उत्तरी मारवाड़ी में, शैली पूछता तो डिंगल हो जाती, ठीक है, हाँ याद रखिएगा, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने, पूछा जा रहा है राजावटी और नागरचोल किस बोली की उपबोलियां हैं? राजावटी वे जो नागरचोल है, बताइए, हाँ राजावटी वे नागरचोल किस बोली की उपबोलियां हैं? याद रखिएगा राजावटी या नागरचोल ये ढूंढाड़ी की उपबोलियां हैं। किसकी है? ढूंढाड़ी की उपबोलियां। ऐसा ही एक क्वेश्चन पूछा जाता है आपको कि निम्बाड़ी वे रागड़ी किसकी उपबोलियां हैं? नोट कर लीजिएगा, निम्बाड़ी वे रागड़ी, याद रखिएगा ये मालवी की उपबोलियां हैं। ऐसे ही दो आपके सामने हैं, राजावटी और नागरचोल, याद रखिएगा ढूंढाड़ी की। तो यहां पर ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी इज करेक्ट आंसर, ठीक है। <clears throat> हम्म, बिल्कुल। चलिए अगला क्वेश्चन लीजिए भाई, बड़ा ही इंपॉर्टेंट आया है <clears throat> और जैसा आप सोच रहे थे बिल्कुल वैसा ही क्वेश्चन आया है। एक तरफ आपके कुछ बोलियां हैं, एक तरफ जिला है और मिलान करना, आराम से जितने जुड़े हुए हैं सारे इसका सही आंसर देंगे आप, मुझे ये आपसे उम्मीद है। बताइए, मिलान कीजिए फटाफट। <clears throat> चलिए देखिए, यहां से याद भी करते रहना है, वन लाइनर। बांगड़ी याद रखिएगा जिस जिले में बोली जाती है वो है हनुमानगढ़। जैसा कि हमने कहा कि वागड़ी जहां बोली जाती है वो है डूंगरपुर बांसवाड़ा, डूंगरपुर बांसवाड़ा, ठीक है, डूंगरपुर बांसवाड़ा। हम्म। जगरोती जो बोली है वो करौली है, जगरोती फॉर करौली, धावड़ी उदयपुर की, गोडवाड़ी बची आपके जालोर सिरोही की। लीजिए, हाँ।
याद रखिएगा, ये वन लाइनर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। धावड़ी किस ज़िले की? उदयपुर की। जगरोती किस ज़िले की? करौली, बागड़ी, याद रखिएगा बांगड़ी, हनुमानगढ़ की। ये डायरेक्ट वन लाइनर क्वेश्चन है। हम्म, चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, भारतीय प्राचीन लिपि माला के प्रसिद्ध लेखक कौन थे? अभी देखिएगा दो पुस्तकें बड़ी इंपॉर्टेंट रही थी, एक तो ये और एक है आपके the early the early Chauhan dynasties, the early Chauhan, the early Chauhan dynasties, एक तो ये और एक भारतीय प्राचीन लिपि माला। The early Chauhan dynasties याद रखिएगा, ये तो है डॉक्टर दशरथ शर्मा, डॉक्टर दशरथ शर्मा द्वारा। कौन सी? The early Chauhan dynasties. एक है आपके सामने भारतीय लिपि माला, याद रखिएगा doctor Gauri Shankar Hirachand Ojha, option number A, बड़ी इंपॉर्टेंट रही है ये, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट, ठीक है। हम्म। अरे कहाँ आसोपा जी, गौरी शंकर हीराचंद ओझा है जी, याद रखिएगा। बिल्कुल ये दोनों इंपॉर्टेंट है, the early Chauhan dynasties doctor Dasharath Sharma और भारतीय प्राचीन लिपि माला। अगला क्वेश्चन लीजिए, अगला है कुवलयमाला में कितनी देशी भाषाओं का उल्लेख है बताइए। कुवलयमाला जो ग्रंथ है उसमें कितनी देशी भाषाओं का उल्लेख मिलता है? देखिए कुवलयमाला जो ग्रंथ है ये किसके द्वारा लिखित है? तो याद रखिएगा उदोतन सूरी। किसके द्वारा लिखा गया है? उदोतन सूरी। उदोतन सूरी ने ये जो कुवलयमाला ग्रंथ है ये किस शासक के समय लिखा था? याद रखिएगा वत्सराज के समय। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। कुवलयमाला की रचना उदोतन सूरी द्वारा किसके समय? वत्सराज के समय। और ये कौन सा, याद रखिएगा गुर्जर प्रतिहार शासक है और वो भी भीनमाल का। जालोर किले में बैठकर लिखी थी उदोतन सूरी ने कुवलयमाला, जिसके अंदर कितनी देशी भाषाओं का उल्लेख है? याद रखिएगा अठारह। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, हम्म, याद रखिएगा। चलिए अगला, अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? ऐसा कौन सा युग्म है हाँ जो कि आपके सही सुमेलित नहीं है? हमीर रासो <clears throat> सामने दे रखा है जोधराज, आप कहेंगे सर कोई दिक्कत नहीं, ये तो सही है। अगला है बिसलदेव रासो, याद रखिएगा नरपति नाले, ये भी सही है, कोई दिक्कत नहीं।
सब्बत, ये टाइपिस्ट ने तो मज़े कर दी भाई। ये सब्बत नहीं, ये संगत रासो है, ठीक है, संगत रासो याद रखिएगा, गिरधर आशिया। खुमान रासो है वो जयानक द्वारा नहीं है, जयानक ने जो लिखा है वो है पृथ्वीराज विजय। जयानक ने जिसकी रचना की है वो है पृथ्वीराज विजय। और पृथ्वीराज रासो जिसके द्वारा लिखा गया है, पृथ्वीराज रासो, वो है चंदबरदाई, चंदबरदाई या चंद्रबरदाई, ये लो, ठीक है। और पृथ्वीराज रासो को पूरा भी किसने किया है तो याद रखिएगा चंद्रबरदाई के पुत्र जिसका नाम है जलहण। याद रखिएगा ये जलहण है, एक इतिहास में कलहण है। कलहण ने रचना की है राज तरंगिणी की, राज तरंगिणी जिसके अंदर कश्मीर का इतिहास है, ठीक है। यहां पर जो सुमेलित नहीं है वो है ऑप्शन नंबर सी, लेकिन याद रखिएगा इंपॉर्टेंट, खुमान रासो के लेखक कौन है? दलपत विजय, ये भी पूछा जा सकता है। खुमान रासो के लेखक कौन है? दलपत विजय, याद रखिएगा। Option number C is correct answer, ठीक है। हाँ अगला देखिएगा, हाँ अगला है अधोलिखित युद्धों का सही कालक्रम बताइए। युद्ध है आपके सामने चार, इनको क्रम के अनुसार बताना है। हाँ नहीं नहीं पढ़े भी ध्यान दीजिएगा भाई, आप इतनी नाइट यहां समय दे रहे हैं तो आपका दायित्व ही नहीं पूरा कर्तव्य बनता है कि आप केवल पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, ठीक है। आप स्वयं सोचिए कि आपके इतने टाइम से आप जुड़े हुए हैं, लगभग साढ़े छः घंटे के आसपास हो गए हैं, और तो इस समय इतने देर तक जुड़े हुए, इस टाइम में जुड़े हुए हैं, तो इस समय आपके लिए पढ़ाई के अलावा और कोई इंपॉर्टेंट नहीं है भाई। यही रातें आपको सफलता होने के बाद में याद आएगी, ठीक है, और नहीं होंगे तो भी याद आएगी, तो अच्छी हो इसीलिए पढ़ते रहिए, ठीक है। पढ़ाई पे ज़्यादा ध्यान दीजिए भाई, बाकी चीज़ें सब कुछ नॉर्मल है, उसके लिए भी एक टाइम निकालिए, लेकिन हर समय वो करें ये अच्छा नहीं लगता भाई आपके लिए, ठीक है। हाँ चलिए, हाँ देखिए तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ? याद रखिएगा ग्यारह सौ इक्यानवे में। हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ? पंद्रह सौ छिहत्तर में। दिवेर का युद्ध कब हुआ? याद रखिएगा पंद्रह सौ बयासी में। गिरी सुमेल का युद्ध कब हुआ? याद रखिएगा पंद्रह सौ चौवालीस में। इनको क्रम से जमाना है, जमा दीजिए। पहला है आपके एक नंबर, फिर आएगा फोर नंबर, फिर आएगा दो नंबर, फिर आएगा तीन नंबर। ये लो एक चार दो तीन, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अगला लीजिएगा, अगला है आपके सामने कि वंश भास्कर किस भाषा में लिखा गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बताइएगा, वंश भास्कर किस भाषा में लिखा गया है? ऑप्शन है डिंगल, संस्कृत, अपभ्रंश या हाड़ौती। देखिएगा वंश भास्कर जो ग्रंथ है इसके जो लेखक हैं वो है आपके सूर्यमल मिश्रण, याद रखिएगा। सूर्यमल जो मिश्रण है याद रखिएगा, इनकी जो जन्मस्थली है वो है आपके हरना गांव बूंदी, हरना गांव बूंदी। और ये आपके क्या है? याद रखिएगा राज्य कवि। याद रखिएगा अठारह सौ सत्तावन क्रांति के प्रत्यक्ष दृष्टा इतिहासकार हैं ये। एक रचना है आयो अंग्रेज मुलक रे ऊपर, इसके लेखक कौन है बताना जरा। आयो अंग्रेज मुलक रे ऊपर, इसके लेखक कौन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मान के चलिए क्वेश्चन आने की सर्वाधिक संभावना है इसकी। आयो अंग्रेज मुलक रे ऊपर, इसके लेखक कौन है? बाकी देखिए सूर्यमल मिश्रण राज्य कवि है, इनका जन्म हरना गांव बूंदी में हुआ है। इनकी रचनाएं जब आप पढ़ते हैं तो एक तो पढ़ते हैं वीर सतसई, वीर सतसई, वंश भास्कर, राम रंजाट, बलवंत विलास, ये लो, ये सारी सारी इनकी रचनाएं हैं, बलवंत विलास, ठीक है। याद रखिएगा वंश भास्कर को पूरा किसने किया था? तो इनके पुत्र हैं मुरारीदान ने, वैसे इनके स्वयं तो के तो नहीं है, दत्तक पुत्र है ये। मुरारीदान द्वारा वंश भास्कर नामक ग्रंथ को पूरा किया गया। आयो अंग्रेज मुलक रे ऊपर याद रखिएगा, इसके लेखक हैं बांकीदास। और ये वंश भास्कर किस भाषा में है, किस शैली में, याद रखिएगा डिंगल में, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, डिंगल में याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए <clears throat> अगली बात, अगला क्वेश्चन, अगला है राजस्थान की अमूल्य साहित्य धरोहर बातारी फुलवारी कितने खंड उपलब्ध हैं? देखिएगा बातारी जो फुलवारी है इसके जो लेखक हैं वो है आपके विजयदान देथा साहब, विजयदान देथा, जिन्हें आप बीजी के उपनाम से भी जानते हैं, इन्हें बीजी कहा जाता है, विजयदान देथा, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट। क्या कहा जाता है? हाँ याद रखिएगा। इनकी अन्य रचना भी याद रखिएगा, दुविधा ये भी पूछी जाती है, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। हाँ आपके अलेकू हिटलर, ठीक है, ये भी दो रचनाएं याद रखिएगा। और यहां पर पूछा गया है कि बातारी जो फुलवारी है इसमें कितने खंड हैं, याद रखिएगा बारह। देखिए एक तो क्वेश्चन ये है, एक इससे पहले हमने पढ़ा था कि कूले माला, कूले माला जो है याद रखिएगा इंपॉर्टेंट, उसके अंदर कितनी देशी भाषाएं हैं? अठारह, कूले माला। और यहां पर है आपके बातारी फुलवारी के खंड, ये दोनों याद रखिएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। हाँ अगला लीजिएगा, अगला क्वेश्चन है आपके सामने, ख्यात बीकानेर रा राठौड़ाली, ख्यात है बीकानेर रा राठौरारी के अनुसार निम्न में से कौन सा सर्वसामान्य व्यंजन विवाह के अवसर पर बनाया जाता था? यानी ख्यात है किसकी है? बीकानेर के राठौड़ों की। उसके अनुसार कौन सा सर्वमान्य व्यंजन विवाह के अवसर पर बनाया जाता था? घाट, राब, शोगरा या लापसी? तो पश्चिमी राजस्थान में पहले विवाह के अवसर पर जो बनता था वो है लापसी। खाइए कभी, ये क्वेश्चन पूछ रखा है, हम्म, किस एग्जाम में पूछा गया है? तो वो है आपके आयुर्वेद लेक्चरार में, याद रखिएगा। हम्म, बड़ा अच्छा क्वेश्चन।
चलिए अगला, अगला है केसरी सिंह बारहठ ने मेवाड़ महाराणा को तेरह सोरटे किस भाषा में लिखकर भेजे थे? तेरह सोरटे किस भाषा में लिखकर भेजे थे? सबसे पहली बात याद रखिएगा, एक रचना आपने सुनी होगी चेतावनी रा चुंगटिया, और चेतावनी रा जो चुंगटिया है इसके जो लेखक हैं वो है आपके, याद रखिएगा, केसरी सिंह बारहठ। चेतावनी रा चुंगटिया क्या है? तो याद रखिएगा मेवाड़ के महाराणा हैं जिनका नाम है फतेह सिंह। ये फतेह सिंह 1903 लॉर्ड कर्जन के दरबार में भाग लेने जा रहे थे दिल्ली। तब याद रखिएगा केसरी सिंह बारहठ ने फतेह सिंह को रोकने के लिए तेरह सोरटे लिखकर भेजे थे, जिन्हें इतिहास में कहा गया है चेतावनी रा चुंगटिया। और ये जिस भाषा में, जिस शैली में है वो है डिंगल। याद रखिएगा option number B is correct answer, option number B is correct answer. ठीक है, मेवाड़ के महाराणा फतेह सिंह को रोकने के लिए कहां जा रहे थे? 1903 दिल्ली, लॉर्ड कर्जन के दरबार में। याद रखिएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट। लीजिएगा अगला क्वेश्चन, बुद्धि विलास ग्रंथ के लेखक कौन है? बुद्धि विलास ग्रंथ बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, इसके अंदर जानकारी किसकी मिलती है पता आपको? इसके अंदर जानकारी है आपके जयपुर नगर स्थापना की। याद रखिएगा कौन सी में? बुद्धि विलास ग्रंथ में, जिसके लेखक हैं बख्तराम शाह। याद रखिएगा बख्तराम शाह। हाँ बिल्कुल, गोपाल सिंह करवा के हाथों से भिजाए, भिजवाए गए। ठीक है, याद रखिएगा Bakhtram Shah, option number B is correct answer. लीजिए अगला क्वेश्चन, बस ये यूनिक सा क्वेश्चन है, बताइए इसका आंसर क्या होगा। समझ लीजिए आपके एग्जाम में छप गया ये क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन है। देखते हैं आप में से कितने इसका सही आंसर देते हैं। बहुत यूनिक क्वेश्चन है ये। एक तरफ कुछ रचनाएं हैं, एक तरफ लेखक के नाम है। बताइए, बताइए। देखिए गुण भाषा है, मिलान कर दीजिएगा हेम कवि से। गुण रूपक है, मिलान कर दीजिएगा केशवदास से। राज रूपक आप सब जानते हैं, राजस्थान शब्द का उल्लेख वीरभान। और सूरज प्रकाश याद रखिएगा अभय सिंह। याद रखिएगा एक है आपके पाबू प्रकाश, पाबू प्रकाश के लेखक हैं आशिया मोरजी, आसिया मोरजी। हो सकता है इन चारों में कभी इनको भी शामिल कर। चलिए एक ये बताइएगा कि मान प्रकाश के लेखक कौन है? ये भी तो एक ग्रंथ है ना। अच्छा, मान प्रकाश, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर है बी is correct answer. बड़ा शानदार सा क्वेश्चन है आपके सामने ये।
लीजिए अगला एक और बड़ा शानदार सा क्वेश्चन आया है आपके सामने, लीजिए क्या कह रहा है। एक तरफ लेखक हैं और एक तरफ पुस्तकें हैं, मिलान करना है। ये तो बहुत ईजी है जी, कर दीजिए फटाफट इसका मिलान, बताइए। देखिए प्रसिद्ध प्रसिद्ध श्यामलदास वीर विनोद आपके सामने है, ठीक है। मुनोत नैणसी आपके सामने है। मारवाड़ रा प्रगनारी विगत, जिसे राजस्थान का गजेटियर कहा जाता है, राजस्थान का गजेटियर, ठीक है। मुनोत नैणसी याद रखिएगा, जिन्हें राजस्थान का अबुल फजल कहा जाता है, राजस्थान का अबुल फजल। और मुनोत नैणसी को राजस्थान का अबुल फजल जिसने कहा है, याद रखिएगा वो है मुंशी देवी प्रसाद, मुंशी देवी प्रसाद, याद रखिएगा। कानून की आत्मा, मारवाड़ का कानून लिखा था इन्होंने। सूर्यमल मिश्रण याद रखिएगा, वंश भास्कर। करणीदान याद रखिएगा, सूरज प्रकाश। लीजिए, ठीक है, ऑप्शन नंबर है ए इज करेक्ट आंसर, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए लीजिएगा अगला क्वेश्चन लीजिएगा। अच्छा दिख नहीं रहा, चलिए बढ़ा, इसका आंसर बताइए आप, तो देखते हैं इसका आंसर कौन बताता है। यही है सबसे यूनिक। एक तरफ राजस्थानी पद्य साहित्य प्रकार है और एक तरफ काव्य रचना है। बताइए कौन सी रचना किस प्रकार के राजस्थानी पद्य साहित्य प्रकार की है, बताइएगा। देखिए नृत्य संगीत मूलक काव्य, हाँ यूनिक क्वेश्चन है, याद रखिए, स्टार लगा लीजिएगा। नृत्य संगीत मूलक जो काव्य है याद रखिएगा चरचरी। चरित्र मूलक जो काव्य याद रखिएगा हरिपिंगल काव्य रचना से। मंगल मूलक जो काव्य है ये है आपके धवल काव्य रचना से। प्रेम मूलक जो काव्य है ये बिसलदेव रासो। आपने देखा होगा अभी एग्जामों में यही पूछा गया था कि बिसलदेव रासो किस प्रकार का पद साहित्य है, प्रेम, ठीक है, किस प्रकार का है, याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट। तो यहां पर जो ऑप्शन है वो हो जाएगा आपके सामने ए इज करेक्ट आंसर, सबसे यूनिक क्वेश्चन, ठीक है। चलिए ठीक, लीजिए, हाँ क्वेश्चन है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर है आपके सामने 150, हमारे इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन है, प्रेम विनोद नामक ग्रंथ किसकी रचना है? देखिएगा, देख रहा है प्रेम विनोद। देखिए, एक तो है आपके वीर विनोद, एक है आपके राज विनोद, एक है आपके सामने प्रेम विनोद। देख रहा है विनोद, कितने विनोद, ये सारे ग्रंथ हैं। वीर विनोद, वीर विनोद के जो लेखक हैं वो है आपके, याद रखिएगा, कविराज श्यामलदास धदीवाड़िया, कविराज श्यामलदास धदीवाड़िया, ठीक है। प्रेम विनोद की जो लेखक हैं वो है आपके छत्र कुंवारी, ये सावंत सिंह है ना, उसकी पोत्री है। एक आप बता देना कि राज विनोद के लेखक कौन है, देखते हैं आप में से कौन बताता है। तो ये विनोद है, यहां पर ऑप्शन नंबर है आपके सामने सी इज करेक्ट आंसर, ठीक है, हाँ बताना ही। तो ये था आज का हमारा सेशन, जिसके अंदर मैंने पूरी कोशिश की कि संपूर्ण जो आपकी कला संस्कृति है, हमने किलों से शुरुआत की थी, किले, हवेलियां, बावड़ियां, छतरियां, मंदिर, महल, मस्जिद, लोक देवी देवता, संत संप्रदाय।